मैं जगन जी का धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने अपने इस धर्णे के कारकम में मुझे बुलाया है और इस धर्णे के कारकम में मैं ना आता और जो मैंने फोटोग्रैप्स या वीडियोज देखे हैं शायद मैं सच्चाई नहीं जान पाता पॉलिटिक्स में कभी आप सत्ता में रहते हैं कभी सत्ता से बाहर चले जाते हैं मैं इतना ही कहना चाहता हूँ यह देख करके जो लोग सरकार में हैं उन्हें साद्गी रखनी चाहिए दूसरे लोगों के सुनना चाहिए दूसरे लोगों की जान नहीं लेनी चाहिए जो तस्वीरें और जो वीडियो देखने को मिला है कि जब से सरकार में आये हैं कि उन्होंने दूसरे लोग जो पॉलिटिकल लोग हैं उनके साथ अन्याय करना शुरू किया है जान लेना खुली सड़कों पर मारना उनकी प्रॉपर्टि का नुकसान पहुचाना और एकर उनसे जुड़े हुए लोग हैं उनके खिलाब भी कानूनी कारवाई करना जोटे मुकत में लगाना जो जन प्रदिनिदी रहे हैं जो लेक्षिट मेंबर्स रहे हैं उन पे भी जान लेवा हमला करना ये कहीं भी स्वस्व लोगतंत्र में और स्वस्व लोगतंत्र का परचान नहीं हो सकता है ये सही है कि कल तक जगन जी मुक्यमंत्री थे आज वो मुक्यमंत्री है ये जरूर नहीं है कि कल वो मुक्यमंत्री रहे और कल जगन मुख्षंती न बन जाए और बुल्डोजर का जो कल्चर डेमोक्रेसी में आया है हम समाजवादी लोग कभी स्विकार नहीं कर सकते हैं आकिरकार इन सरकार ये करकर के क्या मैसेज देना चाहती है सरकार क्या डराना चाहती है लोग खुशी से जुड़ें डर के न जुड़ें लोग तंत की जीत तभी होगी या अच्छा मुख्यंतरी वही माना जाएगा जो डराएं नहीं और जो डराने वाले लोग हैं वो बहुत दिन सत्ता में नहीं रहते हैं डिराने वाले लोग सत्ता से बाहर जाते हैं और मैं धनिवाद देना चाहता हूँ जगन और उनके पार्टी के वर्कर्स के जो हिम्मत से जो इन कठिन परस्तितियों में भी जो इन कठिन परस्तितियों में भी अपने नेता के साथ हैं और मैं देख रहा हूँ के जगन जहां नेता हैं लेकिन वो अपने वर्कर के बीच में हैं जो नेता वर्कर रहता है वो नेता हमेशा बना रहता है आज वर्कर्स के लिए लड़ रहे हैं यही वर्कर्स हैं जो कल आपको लड़कर के वहाँ पर दुबारा पहुचाएंगे तैंक यू है देखे बजट पे मैं इसने नहीं बोलूँगा यह जगन जी का मुदा है इसको आपको दिखाना चाहिए बताना चाहिए कि वरकर के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए आप किसी की जान ले ले रहे हैं किसी की प्रॉपर्टी का आप नुकसान कर दे रहे हैं बुल्डोज़ा चला रहे हैं ये तो यूपी में भी हमने देखा है और मैं उस तकलीफ उस परिशानी को महसूस कर सकता हूँ कि यूपी में भी जब बुल्डोजर चलता था और न्याए के लिए जब लोग जाते थे एक कदम आगे देखा है हम लोगोंने एक कदम इस से आगे देखा जो फेक इनकाउंटर देखा और शायद दुनिया में देश में कहीं किसी ने ऐसा नहीं देखा होगा कि लाइव किसी को मार दिया गया हो देश के बड़े चैनल उस समय लाइव थे उस समय किसी की जान ले ली गई हो तब जब वो पुलिस कर्षड़ी में रहा हो पुलिस कर्षड़ी भी यह मानते हैं कि सबसे सुरची जगए होती है तो मैं महसूस कर सकता हूँ कि जिस तरीके से इनके वर्कर्ट के साथ अन्याय हो रहा है हमने अपने बहुत करीब वर्कर्स को देखा है उत्तफदेश में यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कभी हम तीन लोग सबा के सांसत थे हम लोग लड़े सरकार से नहीं जुके न केवल हम 37 MPs जीते हैं तता समझी हो लेकिन आज जस तरह का सरकार का बेवहार है कल जगन की पुरानी बातों को वो महसूस करेंगे पुरानी पॉलिसी को वो याद करेंगे पुराने कारिकम को याद करेंगे फिर एक बार उनके साथ खड़े दिखेंगे पीजेपी को अगर स्वस्त राजनीत करनी है और देश में स्वस्त महावल बनाना है उनको जनादेश को समझ देना चाहिए जनादेश यही है क Assistance राजनीत हो आप देखिए अभी कावर्ड को लेकर किया किया दा सरकार ने लेकिं सरकार को पीछे हटना पड़ा जनता स्विकार नहीं कर रही है जनता वाईलेंस को पसंद नहीं कर सकती जनता कभी भी नहींचाहेगी कि एक दूसरे की जान ले कोई अखिलेशी आपने आपे वीडियो देखे अभी और बहुत सारी पार्टियां ऐसी है तो आपके साथ मुश्चे में क्या फील आप उसे करना चाहेंगे कि वा आपके देखने हैं साथ नहीं है मैं साथ हूँ क्योंकि ये देखना जरूरी है कि अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो क्या अन्याय कितना किस सीमा तक चला जाता है हमारा इस एक्जिशन में आने का मकसद यह है कि कल मुख्यमंती जगन थे आज दूसरे है कल कोई और भी होगा तो ये वर्कर के साथ अन्याय न ये तरा तनके साथख और सरक मेंगे है